Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter Everyday. Dear friends, आज मैं किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट या फिर पर्टिकुलर क्लास की बात नहीं करूंगा। आज मैं बात करूंगा B.Ed के जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे वो फर्स्ट सेमेस्टर हो, सेकंड सेमेस्टर हो, फर्स्ट ईयर हो, सेकंड ईयर हो, जो भी हो, सबके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट और अहम टॉपिक है। वो प्रॉब्लम है सबकी। प्रॉब्लम ये है कि B.Ed में लॉन्ग जो क्वेश्चंस होते हैं, बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं, क्वेश्चंस में आप अर्थ होता है, परिभाषा होती है, विशेषताएं होती हैं, गुण होते हैं, दोष होते हैं, महत्व, लाभ, उपयोगिता, कितनी सारी चीज़ें होती हैं लॉन्ग क्वेश्चंस को मिला करके ये सब चीज़ें बनती है। तो आज मैं बात करूंगा कि एक लॉन्ग क्वेश्चन को अगर मैं आपसे पूछूं कि लॉन्ग क्वेश्चन आप कितनी देर में याद कर लेते हैं, तो आप कहेंगे सर एक दिन, छः घंटे, चार घंटे, दो घंटे, है ना। लेकिन अगर मैं कहूं कि वही क्वेश्चन को लर्न करने का तरीका मैं आपको पंद्रह मिनट में लर्न करवा सकता हूं, कैसा रहेगा? रहेगा ना अच्छा? तो प्यारे दोस्तों, मैं लेकर के आया हूं आपके लिए बहुत ही गजब तरीका कि आप लॉन्ग से लॉन्ग क्वेश्चन को भी पंद्रह मिनट में कैसे तैयार कर सकते हैं। B.Ed में जो हमारे क्वेश्चंस होते हैं, मोस्टली क्वेश्चंस क्या या टॉपिक्स क्या हैं, एक दूसरे से इंटर रिलेटेड या यूं कहें कि एक दूसरे से मिलते जुलते होते हैं। आज मैं जिस टॉपिक को लेकर के समझाऊंगा, मैंने एक लॉन्ग क्वेश्चन तैयार किया हुआ है आप लोगों के लिए, उसको मैंने पॉइंट टू पॉइंट, ये देखिए, हो सकता है क्लियर दिखाई ना दे रहा हो, मैं अभी डिटेल में इस क्वेश्चन को समझाऊंगा, है ना। समझाना क्या, मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से पॉइंट टू पॉइंट लिख करके एक बड़े से बड़े लॉन्ग क्वेश्चन को भी हम सॉर्ट करके इजी वे में सीख सकते हैं। जैसे B.Ed में बहुत सारे टॉपिक ऐसे होते हैं जो एक दूसरे से मिलते जुलते होते हैं। जैसे मान लिया, मैं एज एन एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको समझाऊंगा एडम रिपोर्ट। मान लिया आपको एडम रिपोर्ट लर्न करनी है तो कैसे उसको लर्न करेंगे, ठीक है। आप कुछ भी, आप कहीं से भी हो, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, कोई भी सेमेस्टर हो, कोई भी टॉपिक आप उठा सकते हैं। अब जैसे एडम रिपोर्ट हो गया, लॉर्ड मैकाले हो गया, विलियम बेंटिंक हो गया, है ना, कितने सारे आयोग हैं, राधाकृष्णन आयोग और दुनिया भर के आयोग, ये सब चीज़ें क्या है, एक दूसरे से मिलजुल जाती हैं, है ना, कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो आज हम इस टॉपिक को बिल्कुल क्लियर करेंगे कि किस तरीके से हम लोग इजी वे में और बड़े से बड़े क्वेश्चन को भी सॉर्ट करके समझ सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की। दोस्तों, ये जो क्वेश्चन मैंने तैयार किया है लॉन्ग, ये मैं भी आपको लास्ट में दिखाऊंगा। उससे पहले मैं आपको तरीके बता देता हूं क्या तरीका आपको अपनाना है। सबसे पहला पॉइंट क्या करना है, सबसे पहले आपको, अगर आपके पास बुक है तो बहुत अच्छी बात है। मान लिया एज एन एग्जाम्पल, उदाहरण के तौर पर हम ले लेते हैं एडम रिपोर्ट को, ठीक है। मान लेते हैं कि हमें एडम रिपोर्ट आज तैयार करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि एडम रिपोर्ट जो बुक है हमारे पास, जिस भी राइटर की हो, जो भी बुक हो, इसका जो चैप्टर दिया होगा, पूरा चैप्टर हम थारोली पूरा पढ़ लेंगे। क्या करेंगे? पूरा चैप्टर हम पढ़ेंगे पहले। ध्यान रहे कि चैप्टर को पढ़ते टाइम आपको उसको रटना नहीं है, आपको लर्न नहीं करना है, बस ध्यान ये रखना है कि चैप्टर को पढ़ते समय हमारा फोकस ओनली ऑन चैप्टर पे होना चाहिए, हमारा ध्यान इधर उधर ना हो। ठीक है। दूसरी बात, आपको चैप्टर पढ़ते समय अपने हाथ में पेंसिल या हाइलाइटर होना बहुत आवश्यक है। आप इस पेंसिल को या हाइलाइटर को जब हाथ में रखेंगे, वहाँ पे इस चैप्टर को पढ़ते दौरान, पढ़ने के दौरान जितने भी आपको इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे आप उनको हाईलाइट या फिर अंडरलाइन करते चलेंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप अंडरलाइन कर लेंगे, है ना। चैप्टर को पढ़ते समय आपको कितना टाइम लगेगा? मुझे लगता है मुश्किल से दस मिनट, है ना, दस मिनट लगेगा। लेकिन इससे आपको ये पता लग जाएगा कि चैप्टर में क्या बताया गया है, किस बारे में बात हुई है, पूरा मतलब आधी चीजें आपको चैप्टर पढ़ते समय याद हो जाएंगी, है ना। आधी चीजें आपको चैप्टर को पढ़ते समय याद हो गई, आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को भी उसमें हाईलाइट कर लिया या अंडरलाइन कर लिया। ठीक है, आपने एक काम पूरा कर लिया। अब दूसरा काम वो करना है आपको जहां से चैप्टर आपको लर्न ही नहीं हमेशा के लिए कंठस्थ भी हो जाएगा। दूसरा काम ये करना है कि जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जो इंपॉर्टेंट लाइंस आपने अंडरलाइन की थी या हाईलाइट किया था, उनको आप क्या करेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे। किसी भी पेज पे क्या करेंगे, लिख लेंगे, है ना। या अगर नोट्स बना रहे हैं तो वहां पे उसको लिख लेंगे इन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। जैसे एडम की तीनों रिपोर्ट क्या है, पहली रिपोर्ट कब आई, दूसरी कब आई, तीसरी कब आई, प्रथम की बातें क्या है, सेकंड की बातें, मेन मेन पॉइंट क्या है। बाकी अभी आप लास्ट में तो समझेंगे ही कैसे सर ने बताया है। तो अब आप क्या करेंगे कि उन पॉइंट्स को लिख लेंगे। लिखने में कितना टाइम लगेगा, मुझे लगता है पाँच मिनट, है ना। फिर आप क्या करेंगे, लिखने के बाद सब कुछ साइड में करके दो मिनट, कितना, सिर्फ दो मिनट आप इन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को पढ़ लेंगे। जब आप इन पॉइंट्स को पढ़ लेंगे तो क्या होगा कि ये पॉइंट आपको हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। फिर आप जब दूसरा चैप्टर लर्न करेंगे, दूसरा चैप्टर रीड करेंगे, तो उसके साथ आप इनको मिक्स भी नहीं करेंगे। पूरा चैप्टर पढ़ने का फायदा आपका ये होगा कि आपकी एक तो रीडिंग स्किल अच्छी हो जाएगी, दूसरी बात जब आप दूसरा चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें भी आपको पढ़ने में आनंद आएगा, आपका जो है फोकस चैप्टर पर रहेगा, रीडिंग स्किल आपकी अच्छी हो जाएगी, और जब आप पॉइंट्स को लिखेंगे उससे आपका राइटिंग स्किल भी अच्छा हो जाएगा। एक लॉन्ग क्वेश्चन को तैयार करने के लिए आपकी कई चीज़ें बेहतर हो जाएंगे। लेकिन ध्यान रहे, चैप्टर को पढ़ते टाइम टाइम आपका फोकस ओनली ऑन चैप्टर होना चाहिए। आप पढ़ने में, पढ़ने के बाद जो अंडरलाइन किया है आप, आप उसको लिख लेंगे। लिखने के बाद दो मिनट अच्छे से पढ़ लेंगे।
जब पढ़ लेंगे तो पूरी चीज़ें हमें क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि जब चैप्टर हम पढ़ रहे थे आधी चीज़ें तब क्लियर हो गई थी, फिर मैं हम लोगों ने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लिख लिया, लिखने के बाद फिर उनको दो मिनट से आराम से हमने पढ़ लिया। ठीक है, इससे अब जब आप नेक्स्ट चैप्टर की तैयारी करेंगे तो नेक्स्ट चैप्टर भी आपका आसानी से तैयार हो जाएगा। अगर क्लास पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। दूसरी बात है, अभी मैं आपको लॉन्ग क्वेश्चन भी दिखाने वाला हूं। हमारा जो दूसरा चैनल है एसपी सर व्लॉग्स के नाम से, ठीक है, ये जो चैनल है यहाँ अगर आपने हमें फॉलो नहीं किया है तो यहाँ भी फॉलो करने का कष्ट करें। अब आपको हम क्वेश्चन दिखाते हैं कि किस तरीके से आपको पॉइंट्स ढूंढने हैं, उनको लिखना है और फिर उनको मन से पढ़ना है। लॉन्ग क्वेश्चन आसानी से बहुत प्यार से आपको याद हो जाएगा, मेहनत भी नहीं करनी है, कुछ नहीं करना है।
अब यहाँ पे एडम की रिपोर्ट है। एडम की रिपोर्ट के जो अहम पॉइंट्स हैं वो लिखे हुए हैं। उसके बाद एडम की रिपोर्ट के तीनों रिपोर्ट कब आई वो तीनों रिपोर्ट यहाँ पे हमने लिख दी है। प्रथम रिपोर्ट की अहम बातें वो लिख दी। फिर इसके बाद द्वितीय रिपोर्ट जो है, द्वितीय रिपोर्ट किन बातों पर बेस्ड है वो लिखा है। उसके बाद तृतीय रिपोर्ट की मेन बातें लिखी हुई हैं। इस तरीके।